रोल्स रोइस, सीर पे कार कमपणी नहीं, एक टेटा सिंबल भी है, वर्ड में लॉंगेस्ट टार मेनफ्रेक्टिरिंग कमपणीओं में से एक है रोल्स रोइस, इस कमपणी की शुरुआत हुई थी साल 1904 में, और साल 1904 से अब तक, यानि की साल 2020 तक, इस कमपणी ने पूरे 116 साल कमप्लीट कर लिया है, तो इससे आप लोग भी ये समझ पा रहे होंगे, कि ये कमपणी कितना पॉपूलर और पूराना है, वैसे इस कमपणी की सुरुआत की थी, हेंडरी रोइस और चार्ल्स रोल्स ने, और इन ही के नाम पर इस कमपणी की नाम है, रोल्स रोइस, तो आज की इस वीडियो में, मैं और आप इतनी पूरानी और पॉपूलर बिर्टिस कार कमपणी रोल्स रोइस के 22 ऐसे माइंड ब्लूइंग पैक्स के बारे में जाने बाले है, जो साइद आपको नहीं पता, So, लेट्स बिगन दा इंट्रोर, पैक्स नमबर वन, दा फास्ट रोल्स हैद 10 होस पावर, हेंडरी रोइस का फास्ट क्रियेशन और इस क्रियेशन का डेबिव हुआ था साल 1904 में, इस पहली रोल्स रोइस के इंजिन के बारे में बात करे, तो इस गारी में 1.8 लीटर का 2 सिलिंडर इंजिन था जो सिर्ट 10 होस पावर प्रोडूस करने में सक्सन था और अगर ट्रांस्मेशन की बात करे तो इस गारी में 3 स्पीड मैनुएल ट्रांस्मेशन आता था और इस गारी का नाम है रोइस 10 इसके बात कमपणी ने साल 1906 में एक और नई कार लॉंच करी जिसका नाम था दा सिल्वर घोस्ट। फुरवत में तो सिल्वर घोस्ट को उतना अच्छा रेस्पॉंस नहीं मिला। लेकिन बात में इस गारी ने नॉन स्टॉप 24,000 किलोमेटर चलने की रेकॉर्ड बनाई और इस रेकॉर्ड ब्रेकिंग पर्फॉमेंस के बात ये गारी बहुत ज्यादा पॉपुलर बन गया। अभी 2020 में रोल्स रॉइस का दस सिल्वर घोस्ट कार बहुत ज्यादा एक्सपेंसिब कारों में से एक है। इस कार का फिल्हाल कीमत है 57,000 ऐस डॉलर जिसको इंडियन कारेंसी में कंफर्ट करें तो मेरी तरह आपके भी होस्ट उर जाएंगे सुनकर। तो इंडियन कारेंसी में बनता है फूरे 432 करोर 95,54,700 रुपे। क्यों सुनकर होस उर गया न। इसके बाद साल 1911 में रोल्स रॉइस ने अपने गारियों के हूड में एक पॉर्णामेंट को इंट्रडूस किया। जिसको दा स्पीरिटोप एस्टेशी कहा जाता है जिसको अब ही भी रोल्स रॉइस के नए कारों में देखा जा सकता है। और कमपनी के तड़ाध स्पीरिटोप एस्टेशी भी बहुत पुरा ना है। इस hood ornament को कोई चूड़ा ना सके इसके लिए company ने इसको ऐसे design किया कि जब यह गारी start होती है तब यह hood के उपर आ जाती है और जब गारी parked है तब इसका ornament hood के नीचे चली जाती है और इस ornament को hood के अंदर और बाहर जाने के लिए company 24 links और bearing का इस्तेमाल करती है Fact No.4 Rolls-Royce made also plane engines जी हां Rolls-Royce cars के साथ साथ हावाई जाहोजो के engines भी बानाता है Rolls-Royce ने साल 1933 में 27-liter की split fire Marlin V12 engine को बनाया था और यह engine exhaust से बहुती powerful thrust generate करने में सक्सम था Fact No.5 Rolls-Royce was only selling chassis and motor यह आप जानते है Rolls-Royce साल 1946 तक सिफ गारियों के chassis और motor बनाता था गारियों के body को बनाता नहीं था उस बक्त company recommend करती थी customized body और कोच बनाने के लिए बेकारेन को company को उस बक्त बेकारेन को company लंडन में कोच बनाने बाली company थी और Rolls-Royce की car the silver ghost के body को इसी company ने बनाया था जो आज बहुती मेहंगी गारियों में से एक है Fact No.6 You could only get a phantom 4 if you wear a royal जी हां ये भी एक fact है 1930s और 1940s के era में Rolls-Royce आमीरों के लिए एक data symbol बन गई पूरे दुनिया भर में आमीरों के लिए सिर्फ एक ही company रह गई थी Rolls-Royce Rolls-Royce का value आमीरों में और भी ज्यादा बार गया जब साल 1950 में British Royal Family ने Rolls-Royce को अपनी पसंदीदा car manufacturing में से एक चुना और तभी इंगलेंड की princess Elizabeth कहली थी जिन्होंने Rolls-Royce Phantom 4 को खरीदा था Rolls-Royce ने इस model को सिर्फ राजघरा ने और अन्य राष्ट धक्स के लिए ही बनाई थी Rolls-Royce ने Phantom 4 के सिर्फ 18 18 मोडल सी बनाई थी जिसके कारण Rolls-Royce Phantom 4 पूरी दुनिया में सबसे रियार यानि की दूरलप गारियों में से एक है Fact No.7 Rolls-Royce have a special training program for drivers अगर कोई customer एक premium और most expensive car खरीता है तो वो चाहेगा उसके गारी में सबसे अच्छा driving experience और सबसे अच्छा relax और comfort riding उसको मिले तो ठीक ऐसा ही experience कार के मालिकों को देने के लिए Rolls-Royce ने एक training की सुबत की कार के drivers के लिए जिसको कहा जाता है The Rolls-Royce White Glove Experience तो इस training में driverों को सिखाया जाता है एक driver को कभी भी sunglass पहन कर, guest का welcome नहीं करना चाहिए और जब guest आसपस हो तब driver को sunglass को कभी भी अपने गर्दन के पीछे नहीं लगाना चाहिए इसका अलबा बिना उमलियों के निशन छोड़े, कैसे गारी के door को open या फिर बंद करे और जब गारी में brake का इस्तवल करना पड़े, तब कैसे brake करे, ताकि guest का सर move न करे और गारी को road में कैसे चलाए ताकि guest को एक अच्छा ride मिले तो Rolls-Royce के training में driver को यही सब कुछ सिखाया जाता है जी हाँ दोस्तों यह भी एक fact है, Rolls-Royce company अपने गारियों के इंट्रियर्स को बनाने के लिए बूल्स के लेदर का ही इस्तमल करता है, गायों के चमरे से बनी लेदर को Rolls-Royce इस्तमाल नहीं करता, क्योंकि जब गाये pregnant होती है तब उसके सरीर में scratch mark बन जाती है और इसका अलाबा मच्छर और दूसरी कीरों के काटने से गायों के सरीर में दाग धब्बे भी हो जाती है इसलिए Rolls-Royce Company अपने गाड़ियों के इंटेडियर को बनाने के लिए गायों के चमरे का इस्तमाल नहीं करता लेकिन इंटेडियर्स को बनाने के लिए सिर्फ यूरूप से ही बूल्स के लेदर को मंगबाया जाता है इसलिए यहां के बूल्स के लेदर्स को Rolls-Royce अपने गाड़ियों के इंटेडियर्स में इस्तमाल करता है यहां यह फैक्ट भी सच है जब भारत के एक रियासत में महराजा जैसिंग का सामना लंडन के रोल्स-Royce सोरूम में एक सेल्समेंग से हुआ जिन्होंने सुझा दिया कि वो कार खरीदने का खर्च नहीं उठा सकते तब राजा जैसिंग ने दस रोल्स-Royce कार खरीदे और उन्हें भारत भेजा और उन्हें इस्तमाल करने का आदेश दिया कच्रा इखटा करने और परिबहन के लिए सुर्वाती दिनों में रोल्स-Royce के गारियों के ग्रिल्स को हातों से बनाया जाता था और जो भी वार्कर्स ग्रिल्स को बनाता था वो अपने इनिसियल्स यानि की सिगनेचर को ग्रिल्स में लिख देता था एक जोडी हात पिछले 17 बरसों से सभी रोल्स-Royce कारों पर पिंस्ट्रापिंग पेंट कर रहा है और उनका नाम है मार्क कोट कोट इस मुश्किल काम को तब से कर रहे है जब कमपनी ने अपना गुट उट प्लैंट को दो हज तीन में खोला था और ये उनका कमपनी में एक मातर काम है जिसके लिए कमपनी मार्क कोट को एक अच्छी और तगरी सेलरी भी पे करता है है टूनमर 12 झाल